स्क्रीन पे जो आप देख रहे हैं ये है फाइव ई एम ए स्ट्रैटेजी के बैक टेस्टिंग का डेटा पिछले नौ महीने का, और यहाँ पे आप एक रो देख रहे हैं जो है ट्रेडिंग एज का। अब ये ट्रेडिंग एज अगर आप देखोगे तो मेरा है 1.04% अभी तक का, ठीक है, यानी कि मेरा हर ट्रेड जो है 1.04% से जो है इंक्रीज हो रहा है। अगर आप ट्रेडिंग करते हैं और आपके पास इस तरह का एज नहीं है तो आप लॉन्गर रन में प्रॉफिटेबल नहीं हो सकते। एक दो महीने मान सकते हैं कि आप प्रॉफिटेबल हो जाएं, आप प्रॉफिट निकाल लें, लेकिन लॉन्गर रन में यानी कि जब आप सालों ट्रेडिंग करेंगे तो ऐसे में प्रॉफिटेबल होने के लिए ज़रूरी है कि आपके पास ट्रेडिंग का एज हो। अब ये बेसिकली ट्रेडिंग एज होता क्या है, देखो मार्केट के अंदर बायर एंड सेलर ये दोनों होते हैं। अब मान लेते हैं कि आप बायर हैं। अब बायर होके अगर आप किसी ऑप्शन को बाय करते हैं तो आपके पास ऐसा क्या एडवांटेज है, या मान लें कि आपके पास क्या एक ऐसा एडिशनल बेनिफिट है जो सामने वाले पार्टी के पास नहीं है, यानी कि सेलर के पास नहीं है। एग्जाम्पल के लिए जब आप आर आर रेशो यानी कि रिस्क रिवॉर्ड रेशो को डिसाइड करते हैं और आपने रिस्क रिवॉर्ड रेशो रखा हुआ है वन इज टू टू का, तो ऐसे में आपके पास एक एज है। एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं जब भी सेलर या जब भी आप अमाउंट लूज करोगे तो सेलर के पास कितना जाएगा, वन, वन रुपी, मतलब रुपए में अगर मैं कंसीडर करूं तो। और जब भी आप विन करेंगे, जीतेंगे, तो आपके पास कितना आएगा, टू, यानी टू रुपीज। तो आपने वन इज टू टू का रेशो रखा हुआ है, तो ये जो आर आर रेशो है इसके अंदर एक एज छिपा हुआ है जो आपको जीतने पे तो दो दे रहा है और आपके हारने पे सामने वाले को यानी कि सेलर को दे रहा है एक, ठीक है। अब ये रुपए में कंसीडर कर लो या परसेंटेज में कंसीडर कर लो, बात एक ही है। तो कहने का मतलब क्या है, आर आर रेशियो के अंदर एक एज आपने देख लिया। इसी तरीके से ट्रेडिंग में मल्टीपल एजेस होते हैं, अगर आपको वो समझ में आ जाए अच्छे से और उसको आप कंबाइंड कर दें और कुछ इस तरह का फॉर्मूला डिजाइन कर लेते हैं जो मैंने यहाँ पे लगाया हुआ है ट्रेडिंग एज का, तो ऐसे में क्या होगा, आप ऑटोमेटिकली जो है इस चीज को कर पाएंगे, लॉन्गर रन में प्रॉफिटेबल बना पाएंगे। जो प्रॉफिट यहाँ पे आपको दिख रहा है ये सस्टेन हो पाएगा, ठीक है। साथ ही साथ मैं आपको ये भी सिखाने वाला हूं कि विन रेट जो है ये 28% का फाइव ई एम ए के बैक टेस्टिंग में निकल के आया है, इसको इंक्रीज कैसे करना है, प्रॉफिट को सस्टेन कैसे करना है और इस तरह का ट्रेडिंग एज कैसे बनाना है, ठीक है। अगर आपको ये चीज़ सीखना है तो आप मेरे संडे लाइव सेशन का पार्ट बन सकते हैं। यहाँ पे आपका व्हाट्सएप का नंबर है seven three zero double three four three six five two, इस पे कनेक्ट करके आप संडे लाइव सेशन का पार्ट बन सकते हैं। रजिस्ट्रेशन की डिटेल लीजिए और एक नॉमिनल सी फी है उसको पे करके आप संडे को नौ बजे जो है मॉर्निंग में सेशन को ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए आज की एंट्री डिस्कस कर लेते हैं फाइव ई एम ए की जो हमें मिली है और क्या रहा। आज bank Nifty का एक्सपायरी था और अगर आप देखोगे तो मार्केट जो ओपन होती है अगेन गैप डाउन, एक अच्छा खासा गैप डाउन मार्केट चला जाता है। और जब भी इस तरह का गैप डाउन आपको देखने को मिले ना, तो इसके बाद आप मार्केट से कम एक्सपेक्ट करो कि वो नीचे जाएगा, नीचे जाने के चांसेस फिर उसके कम हो जाते हैं, क्योंकि ऑलरेडी जिन लोगों का यहाँ पे होगा, जो शॉर्ट करके बैठे होंगे, उनका प्रॉफिट हो गया है। अब वो प्रॉफिट बुकिंग थोड़ी सी आएगी तो मार्केट यहाँ पे या तो साइडवेज हो जाएगा या फिर ऊपर की तरफ चलेगा, नीचे जाने के चांसेस थोड़े से कम होते हैं। तो गैप डाउन हुआ, फाइव ई एम ए के नीचे रहा तो यहाँ पे ट्रेड हमारा बनता नहीं है। फाइनली एक हमें एंट्री मिलती है, अगर देखोगे आप ध्यान से तो ये वाली कैंडल पे ये जो कैंडल है आपका दिस वन, ये है 10:40 वाली कैंडल। 10:40 वाली कैंडल का जो लो है वो टच नहीं कर रहा फाइव ई एम ए को। जूम करके और दिखाता हूँ आपको, यहाँ पे अगर देखोगे, अब इस 10:40 वाली कैंडल का लो जो है ब्रेक करता है 10:45 वाली कैंडल, तो यहाँ पे हमारी एंट्री एग्जीक्यूट हो जाती है। तो एंट्री एग्जीक्यूट करने के लिए आपको क्या करना है, आप प्रिसीजन के साथ यानी कि एग्जैक्ट एंट्री ले सकें। ज़रूरी है कि जैसे ही आपने लो को मार्क कर दिया तो आप 5 मिनट के टाइम फ्रेम पे वेट करने की बजाय आप सीधा 1 मिनट के टाइम फ्रेम पे चले जाओ। तो वहां पे आप देखो कि लो कैसे ब्रेक होता है। लो जैसे ही ब्रेक होता है 1 मिनट के टाइम फ्रेम पे आपको एंट्री जो है ले लेनी है। और आज आपको यहाँ पे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज दिखाने वाला हूँ। अगर आप यहाँ पे देखोगे कायदे से तो आपका ये जितने दूर में मैंने ये टूल लगा रखा है ना, ये वाला आप देखोगे शॉर्टिंग का जो टूल लगाया हुआ है, इसमें आपको stoploss Hit होता नजर नहीं आ रहा है, लेकिन प्रीमियम के चार्ट पे stoploss Hit हुआ है और इसीलिए मैंने आपको ये एग्जाम्पल दिखाना आज के इस वीडियो में चाहता था। तो हम 1 मिनट के टाइम फ्रेम पे चले जाते हैं और देखते हैं कि कहाँ पे हमारा जो है वो लो ब्रेक होता है। तो यहाँ पे अगर आप आके देखोगे तो ये है हमारी 1046 वाली कैंडल, यानी कि ये वाली रेड कैंडल जिसने जो है इस लेवल को, जो कि 43,986 का लेवल था, इसको मार्क किया था हमने लो को, और इसको ये ब्रेक करके नीचे की तरफ आता है, नया लो बनाता है। उसके बाद क्लोजिंग तो इसने ऊपर ही दे दी है, लेकिन इसने नीचे तक का, अगर मैं इस लाइन को हटा देता हूं यहाँ से तो आपको देखने को मिलेगा। अगर आप देखोगे तो इसने ही लो जो है इस कैंडल का उसने तोड़ा है इस लेवल को। तो यहाँ आपकी एंट्री बन जाती है 1046 पे। मैं दोबारा से इसकी मार्किंग कर देता हूँ। और stoploss अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखो stoploss कितने पॉइंट का है, ये है 57.90। राउंड नंबर कर देते हैं तो 58 पॉइंट का stoploss है स्पॉट के चार्ट पे। अब यहाँ पे बात समझने वाली ये है कि एटीएम स्ट्राइक प्राइस अगर आप चूज करोगे 43,986 के पास का स्ट्राइक प्राइस होगा 44,000। अब 44,000 हमारा एटीएम है। अब एटीएम का स्ट्राइक प्राइस अगर आप चूज करते हैं तो प्रीमियम पे stoploss कितने पॉइंट्स का लगाएंगे, ये कैसे कैलकुलेट करें, हर वीडियो में बताता हूं, यहां भी बता देता हूं कि जितने पॉइंट का जो stoploss है आपका स्पॉट के चार्ट पे आपको दिख रहा है उसको आप डिवाइड कर देंगे 2 से, यानी कि उसका हाफ निकालेंगे और उतने ही पॉइंट का stoploss जो आप प्रीमियम के चार्ट पे लगाते हैं। यहाँ पे है 57.90, राउंड नंबर 58, 58 का हाफ करोगे तो 29 पॉइंट्स, यानी कि 29 पॉइंट का stoploss जो है आपको प्रीमियम के चार्ट पे लगाना है। ठीक है, आप एक दो पॉइंट बढ़ा सकते हो, घटा नहीं सकते, ध्यान देना। 29 का आप 30 कर सकते हो, 31 कर सकते हो, लेकिन आप नीचे नहीं करोगे, 28 नहीं कर सकते उसको, इस चीज़ का ध्यान देना है। तो यहाँ पे 29 पॉइंट का stoploss 44,000 के पुट ऑप्शन में, 44,000 हमारा क्या है, एटीएम का स्ट्राइक प्राइस। तो हम यहाँ पे बगल में मैंने 44,000 का पुट ऑप्शन खोला हुआ है, यहाँ पे आप देखोगे, यहाँ एक मिनट के टाइम फ्रेम पे चलते हैं और मैं आपको एग्जैक्ट दिखाता हूँ कि जैसे एक मिनट के टाइम फ्रेम पे यहाँ पे हमारी एंट्री बनती थी, वैसे ही वहां पे भी आपको प्रीमियम के चार्ट पे एंट्री दिखाता हूँ 10:46 वाली कैंडल पे। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये पीछे आके देखते हैं, थोड़ा सा जूम करते हैं इसे, और ये देखो ये वो कैंडल है जहां पे हमारी एंट्री जो है बनती है 1046 वाले, और उसके बाद यहाँ stoploss देखोगे तो 29 पॉइंट्स का हमने लगा दिया है। उसके बाद देखोगे मार्केट ऊपर तक गया जरूर और इसने टारगेट भी दिया 2.23%, I mean one is to two point two three, यानी कि वन इज टू टू से ज़्यादा, ठीक है। लेकिन उसके बाद मार्केट वहां से रिवर्स होने लग जाता है और रिवर्स होने के बाद अगर आप देखोगे तो इसने एसएल हिट कर दिया कौन से कैंडल पे, अगर उसकी टाइमिंग देखोगे तो ये है एक बजकर सोलह मिनट पे ये हमारा एसएल लेके जाता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे अगर आप देखोगे उसी कैंडल पे एक बजकर सोलह मिनट वाली कैंडल आपको दिखाता हूँ, तो यहाँ आप देखो तो एसएल हिट नहीं हुआ है, यानी कि स्पॉट के चार्ट पे हिट नहीं हुआ, प्रीमियम के चार्ट पे हिट हो गया। तो ऐसा क्यों? पिछले वाले कुछ वीडियोस के अंदर तो ऐसा नहीं हुआ है सर। इस वीडियो में इसलिए मैं आपको ये चीज़ें दिखाना चाह रहा हूँ क्योंकि आज है एक्सपायरी, और एक्सपायरी वाले दिन जो है प्रीमियम बहुत तेज़ी से डिके करता है, यानी कि कम होता जाता है, और जितना जिस जितना आप एक्सपायरी के नज़दीक जाएंगे उतना प्रीमियम घटता है, ये आपको पता है। तो आज के दिन जो है थोड़ा सा हाई क्वालिटी वाला ट्रेड लेना होता है, क्योंकि ये बैक टेस्टिंग कर रहा हूँ तो मैं हर ट्रेड को यहाँ पे इंक्लूड करूँगा, इसीलिए मुझे ये ट्रेड भी लेना पड़ा। अगर ये बैक टेस्टिंग मैं नहीं करता और रियल में ट्रेड लेता तो मैं इसको अवॉइड करता, क्योंकि ये हाई क्वालिटी ट्रेड नहीं है। क्योंकि मैंने वीडियो की शुरुआत में ही आपको बता दिया कि गैप डाउन हुआ है काफ़ी, और गैप डाउन के बाद मैं नीचे का ट्रेड नहीं लूंगा। क्यों? क्योंकि मुझे पता है उतना बड़ा टारगेट मुझे नहीं देने वाला। और अगर मैं लेता भी हूँ बाई चांस तो ऐसे मैं ध्यान दूंगा कि मैं वन इस टू थ्री का टारगेट ना लेके थोड़ा सा टारगेट को कम करूं, क्योंकि ऑलरेडी मार्केट बहुत ज़्यादा नीचे गिर चुका है। ये मैंने वीडियो की शुरुआत में ही आपको बता दिया था, लेकिन ये बैक टेस्टिंग का डेटा है तो इसलिए मुझे इसे इंक्लूड करना पड़ेगा। दूसरी बात, अब वन इस टू टू से भी ज़्यादा टारगेट ये दिया इसने, उसके बाद रिवर्स किया, तो आप अपना ट्रेलिंग भी करोगे, ठीक है। ट्रेल करने के बाद क्या है, आप कॉस्ट टू कॉस्ट पे निकल जाओगे। लेकिन बैक टेस्टिंग के डेटा के अंदर मैंने इसको एज अ लॉस दिखाया है। क्यों? क्योंकि मैं आपको ये दिखाना चाह रहा हूं बेसिकली कि अगर आप ट्रेल भी नहीं करते तो क्या सर्कमस्टांसेस होता है, यानी कि किस तरह का आउटकम निकल के आता अगर कोई बंदा ट्रेल भी ना करे, वहीं पे टिका रहे। तो मैंने जितनी भी बैक टेस्टिंग करी है ना, ये साफ मैं आपको बता रहा हूँ, इसमें कोई भी ट्रेलिंग वाला डेटा नहीं है कि मैंने ट्रेल करके आपको दिखाया है। मैंने एग्जैक्टली दिखाया है एंट्री, और एंट्री के बाद या तो टारगेट या stoploss. और मैं इस पॉइंट को जहां पे कॉस्ट टू कॉस्ट आप निकल जाते, क्योंकि वन इस टू टू से भी ज़्यादा टारगेट दिया है, तो ये आपका लॉस कंसीडर नहीं होना चाहिए था। फिर भी मैंने इसको अगर आप देखोगे तो आज के डेटा को एज ए लॉस दिखाया है, माइनस का 58 पॉइंट, यहाँ पे देख रहे हैं, लॉस के तौर पे दिखाया अक्टूबर फोर्थ। और इस चीज़ को कंसीडर करने के बाद अभी तक जो है हमारा एज है 1.04% का और 28% का विन रेट है। इसको बढ़ाने की ज़रूरत है। अगर आप ये बढ़ाते नहीं हो तो ये जो प्रॉफिट दिख रहा है ना, ये सस्टेन नहीं होगा, यानी कि ये बना नहीं रहेगा आपके पास में, ये जाने के चांसेस हैं। उसके अलावा कुछ महीने ऐसे भी हैं जिसके अंदर लगातार लॉसेस हुए हैं, तो उन महीनों से कैसे बचना है, क्योंकि जनवरी से लेकर सितंबर तक का ये डेटा है, अक्टूबर शुरू हो गया है और इसमें एक दो महीने ऐसे भी थे जिनमें मार्केट जो है पूरी तरीके से नेगेटिव हो गया था और पूरा महीना जो है लॉस में चल रहा था। तो ये तमाम चीज़ें संडे के लाइव सेशन में मैं आपको बताता हूँ, पार्ट बनिए उसका। और व्हाट्सएप का नंबर यहाँ पे दिया हुआ है seven three zero double three four three six five two.
अ, इस पे आप डिटेल ले लीजिए और रजिस्ट्रेशन करने के बाद जो है आप संडे सेशन को ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा लाइक ज़रूर कीजिएगा और साथ ही साथ चैनल पे पहली बार हैं सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिए। जब भी ऐसे वीडियोस अपलोड करूंगा तो आपके पास नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले आ जाएगा। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care and keep learning new things as always, क्योंकि लर्निंग ही आपको एक अच्छा एंड सक्सेसफुल ट्रेडर बना सकती है। Thank you so much.